Hello dear friends, welcome to my science academy. आज हम डिस्कस करेंगे Work and Energy के बारे में। देखिए, कार्य और ऊर्जा, इसमें सबसे पहले हम ऊर्जा के बारे में बात करते हैं। तो ऊर्जा क्या होती है? हमें हर कार्य के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जो ऊर्जा है वो कार्य करने की क्षमता होती है, और जब हम किसी वस्तु पे, यानी जब कोई वस्तु कार्य करती है तो उस कंडीशन में उसकी ऊर्जा में कमी आती है, तथा जिस वस्तु पर कार्य किया जाता है तो उस वस्तु की ऊर्जा में उतनी वृद्धि होती है। यानी कि ऊर्जा को नहीं तो उत्पन्न किया जा सकता है, नहीं नष्ट किया जा सकता है। ये ऊर्जा संरक्षण का नियम कहलाता है। नेक्स्ट देखिए, अगर हम ऊर्जा की बात करें तो ऊर्जा एक क्या है? अदिश राशि है। ऊर्जा के मात्रक की बात करें, जूल, कैलोरी, अर्ग है, जो सीजीएस पद्धति में मात्रक होता है। एक जूल में टेन की पावर सेवन अर्ग होते हैं। एक कैलोरी की बात करें तो इसमें चार पॉइंट दो जूल, या कई जगह इसमें आपको मिलेगा चार पॉइंट एक आठ जूल। एक जूल को हम इस तरह से लिख सकते हैं कि जो जूल है one upon four point two calorie, यानी कि zero point two four calorie. Next देखिए, ऊर्जा के विभिन्न प्रकार। तो सौर ऊर्जा, सोलर एनर्जी, सौर ऊर्जा जो हमारी पृथ्वी है उस पर जीवन का आधार है। जो सूर्य है पृथ्वी पर ऊर्जा का सबसे बड़ा एवं अंतिम स्रोत है। सौर ऊर्जा से हम विद्युत ऊर्जा का उत्पादन करते हैं। हम सोलर सेल या सोलर जो प्लेट होती हैं उनका यूज़ करते हैं। इसके अलावा जो पेड़ पौधे होते हैं वो फोटोसिंथेसिस के द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं, यानी कि रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट करते हैं। नेक्स्ट देखिए, द्रव्यमान ऊर्जा, मास एनर्जी, यानी वस्तु के द्रव्यमान के कारण उसमें जो उपस्थित ऊर्जा होती है उसे हम द्रव्यमान ऊर्जा कहते हैं। इसके लिए जो रिलेशन है द्रव्यमान ऊर्जा का वो महान साइंटिस्ट आइंस्टीन ने दिया है, जो होता है equal to M C square, जहां एम वस्तु का द्रव्यमान होता है तथा सी प्रकाश का वेग होता है। द्रव्यमान ऊर्जा का रूपांतरण सूर्य की सतह पर कैसे होता है कि जो सूर्य की सतह है वहां जो हाइड्रोजन है वो हीलियम में कन्वर्ट होती है और ऊर्जा मुक्त होती है। यानी कि जो पहले यहाँ ऊर्जा थी यदि एक्स हो तो वापस यहाँ जब पदार्थ कन्वर्ट होगा तो ये क्या हो जाएगी, वाई, यानी कि ऊर्जा में कमी आई, ऊर्जा का रूपांतरण हुआ है।
नाभिकीय ऊर्जा यानी कि दो हल्के नाभिक हैं वो मिलके एक बड़े नाभिक का निर्माण करते हैं, तो इस कंडीशन में एक बड़े नाभिक का निर्माण होगा, तो ये है नाभिकीय संयोजन। और यदि एक बड़ा नाभिक दो छोटे नाभिकों में टूटता है तो इसे हम कहते हैं नाभिकीय विखंडन। फॉर एग्जाम्पल के लिए हम लेते हैं नाभिकीय ऊर्जा है जो परमाणु बिजली घरों में विद्युत ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है, जहां हमारे न्यूक्लियर प्लांट लगे होते हैं, तो वहां जो नाभिकीय विखंडन है उससे विद्युत ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट देखिए ध्वनि ऊर्जा, साउंड एनर्जी। तो साउंड एनर्जी क्या होती है? यांत्रिक तरंगें होती हैं जिसमें ध्वनि ऊर्जा उपस्थित होती है। तो देखिए साउंड एनर्जी कैसे कन्वर्ट होती है विद्युत ऊर्जा में, तो जैसे हमारा स्मार्टफोन है या जो टेलीफोन है उसमें माइक या जो माइक्रोफोन होता है ये ध्वनि ऊर्जा को ग्रहण करता है और इसको इलेक्ट्रिक जो सिग्नल्स होते हैं उसमें कन्वर्ट करता है। इसी तरह जो विद्युत ऊर्जा होती है वो स्पीकर या लाउड स्पीकर होती है उसके द्वारा ग्रहण की जाती है और ये उसको ध्वनि ऊर्जा में कन्वर्ट कर देते हैं। नेक्स्ट है केमिकल एनर्जी। तो पदार्थ के रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर उसमें पाई जाने वाली ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा कहलाती है। साधारण सेल या बैटरी, इसका जो डिस्चार्ज होना ये विद्युत ऊर्जा का उत्पादन होता है। और विद्युत ऊर्जा यानी कि किसी सेल को हम चार्ज कर रहे हैं तो उसमें रासायनिक ऊर्जा के रूप में संचय हो जाती है। प्रकाश ऊर्जा, प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग का अदृश्य भाग होता है, यानी कि जो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं जैसे एक्सरे है, माइक्रोवेव्स है, कॉस्मिक रेज है, गामा रेज है, यूवी रेज है, तो जो विद्युत चुंबकीय तरंगों का विजिबल पार्ट होता है वो होता है लाइट। इसमें एनर्जी होती है और जो विद्युत ऊर्जा होती है वो प्रकाश ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। जैसे हमारे जो बल्ब है, ट्यूबलाइट है या फिर एलईडी बल्ब हैं, सीएफएल हैं, तो ये क्या करते हैं, प्रकाश ऊर्जा में कन्वर्ट करते हैं। इसके अलावा जो प्रकाश ऊर्जा है यानी कि जो हमारे सूर्य से ऊर्जा आ रही है वो विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। फोटोवोल्टिक सेल यानी कि जो हमारी सोलर प्लेट वगैरह होती हैं वो विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने का कार्य करती हैं। अब नेक्स्ट देखिए ऊष्मा ऊर्जा, हीट एनर्जी, पदार्थों के दहन या घर्षण के कारण मुक्त होने वाली ऊर्जा ऊष्मा ऊर्जा कहलाती है। यानी कि जो ऊष्मा ऊर्जा है, जो हमारे थर्मल थर्मल पावर प्लांट होते हैं वहाँ इसको विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट किया जाता है, और जो हमारे घरों में आने वाली विद्युत ऊर्जा है उसका उपयोग हम हीटर, प्रेस, गीज़र या जो इलेक्ट्रॉनिक छड़ है, यानी कि पानी गर्म करने वाली जो छड़ होती है, तो वो क्या करती हैं, ऊष्मीय ऊर्जा का उत्पादन करती हैं। विद्युत ऊर्जा क्या होती है? आवेशों, इलेक्ट्रॉन्स की गति से विद्युत धारा प्रवाहित होती है और इसमें विद्युत ऊर्जा पाई जाती है। अब एक हम डायग्राम से समझ लेते हैं कि जो विद्युत ऊर्जा है अन्य ऊर्जाओं में कैसे रूपांतरित हो रही है। तो देखिए, जो विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित हो रही है, यहाँ विद्युत ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में रूपांतरित हो रही है, और यहाँ ऊष्मा ऊर्जा में, और यहाँ यांत्रिक ऊर्जा में। इन आप इनों इन ऊर्जाओं का आपस में क्या होता है, रूपांतरण होता है। Thanks for watching the video.